हेलो फ्रेंड्स, मैं mukhtar khan स्वागत करता हूँ अपने चैनल law lecture में। फ्रेंड्स, आज हम समझेंगे सीपीसी की धारा 18 को। इससे पहले हमने 16 और 17 में वीडियो बनाए हैं। फ्रेंड्स, उसके आगे कंटिन्यू करते हुए हम धारा 18 को समझेंगे। इस धारा को डिस्कस करने से पहले फ्रेंड्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो आप इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अब फ्रेंड्स, हम लोग समझते हैं सीपीसी की धारा 18 को, जिसमें यह बताया गया है कि जब दो या दो से अधिक न्यायालयों में कोई संपत्ति स्थित है तो उस संपत्ति का वाद, उस संपत्ति से रिलेटेड वाद कहाँ पर दाखिल किया जाएगा। अर्थात कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जो ये सर्टेन नहीं हो पा रहा, जिसमें ये निश्चितता नहीं हो पा रही है कि ये प्रॉपर्टी दो न्यायालयों में से किस न्यायालय के क्षेत्राधिकार में है, तो ऐसी स्थिति में उन दोनों न्यायालयों को उस वाद को, उस संपत्ति से रिलेटेड वाद को सुनने का राइट है, मगर न्यायालय को इस बात को अभिलिखित करना पड़ेगा। वो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करेगी न्यायालय कि उस प्रॉपर्टी का निश्चितता के संबंध में स्टेटमेंट रिकॉर्ड करेगी कोर्ट की ये प्रॉपर्टी जो है वो निश्चित नहीं है किस न्यायालय में है, इसलिए इसका वाद उस न्यायालय द्वारा सुना जा रहा है। उस न्यायालय को उस वाद को प्रोसीड करने का और साथ में उसका डिस्पोजल करने का, दोनों का अधिकार न्यायालय के पास में है। इसका अगला पैरा है जिसमें ये बात कही गई है कि अगर उस न्यायालय द्वारा स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं किया गया है, उस न्यायालय द्वारा उस निश्चितता के संबंध में स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं किया गया है, तो उसके द्वारा जो ऑर्डर डिक्री पारित की जाएगी उसके संबंध में रिविजनल कोर्ट या अपीलेट कोर्ट, दोनों कोर्ट में अगर ऑब्जेक्शन किया जाता है, अगर विपक्षी उसके संबंध में ऑब्जेक्शन करता है अपीलेट कोर्ट या रिविजनल कोर्ट में, तो न्यायालय तब तक उस ऑब्जेक्शन को नहीं मानेगी जब तक कोर्ट को, जब तक वो अपीलेट कोर्ट या रिविजनल कोर्ट को ये नहीं लगता है, उसका ये समाधान नहीं होता, उस, उस न्याय, उन उन न्यायालयों को ये नहीं समझ में आता है कि वो जो ऑर्डर और डिक्री हुई है उससे न्याय नहीं मिल पाया है। जब तक उनको ये ना पता चल जाए कि नहीं, जो ऑर्डर डिक्री है उसमें न्याय पाने में निष्फलता हुई है, तो जब तक उस ऑब्जेक्शन को नहीं मानेगा। अर्थात न्यायालय को ये लगना चाहिए कि जो ऑर्डर और डिक्री पारित की गई है न्यायालय द्वारा, उस न्यायालय द्वारा जिसे स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं किया था निश्चितता के संबंध में, तो वो ऑब्जेक्शन तब लेगी जब उसको ये लगता है कि न्याय नहीं हो पाया है, तभी जा कर के वो ऑब्जेक्शन लिया जाएगा। 18 में सिंपल से बस इतना ही है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में 19 का बनाऊंगा। तब तक के लिए friends, thank you for watching my video.